एक कटोरी मखाना लेंगे, कढ़ाई में डाल करके भून लेंगे। बहुत देर तक नहीं चलाना है, थोड़ी देर ही हम चलाएंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए और हमें इसका कलर नहीं चेंज करना है। मखाना भुन गया है, ये चेक करने के लिए हम एक मखाने को उठाएंगे। जब आप उंगली से इसको दबाएं और ये आसानी से फूट जाए तो आप समझ जाइए कि ये अच्छी तरह से भुन चुका है। पहले से ये क्रिस्पी हो चुका है। मखाने को ठंडा करके एक प्लेट में निकाल लेंगे। एक कटोरी लेंगे, इसको मखाने के ऊपर रख करके प्रेस करेंगे। प्रेस करके मखाने को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ लेंगे। सारे मखानों को नहीं तोड़ना है। आधे मखाने को तोड़ेंगे और आधे मखाने को साबुत ही छोड़ देंगे। आप देख सकते हैं इनमें से कुछ टूटे हुए हैं और कुछ साबुत ही हैं। गैस पर कढ़ाई चढ़ाएंगे। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे। इसमें एक चम्मच घी डालेंगे। घी गर्म हो जाएगा तो इसमें हम बारीक कटा बादाम डालेंगे। ये करीब पंद्रह सोलह बादाम मैंने लिए हैं, जिसको मैंने बारीक बारीक काट लिया है। इसको घी में डाल करके भून लेना है। वीडियो को आपने अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें। इसमें छः सात काजू के टुकड़े डालेंगे। इसे चला करके भून लेंगे। बहुत देर तक नहीं भूनना है, थोड़ी ही देर भूनेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए और ये क्रिस्पी हो जाए। ड्राई फ्रूट्स हमारा भुन गया है। अब हम इसको एक कटोरी में अलग निकाल लेंगे। ये देखिए, कटोरी में मैंने काजू बादाम निकाल लिया है। इसको रखते हैं अभी साइड में। ड्राई फ्रूट्स निकालने के बाद सेम इसी कढ़ाई में मखाने डालेंगे। इसमें चार कटोरी दूध डालेंगे। जिस कटोरी से एक कप मखाना लिया था उसी कटोरी से चार कप दूध डालेंगे। आप घर की कोई भी एक कटोरी ले लें, एक कटोरी सेट कर लें। इसी कटोरी से हम सामग्री का मेज़रमेंट करेंगे, माप करेंगे। ये मैंने फुल फैट क्रीम मिल्क लिया है। ये एक बार का उबाला हुआ दूध है, इसमें दो चम्मच मलाई भी है। आप कोई सा भी दूध ले सकते हैं अगर आप कच्चा दूध ले रहे हैं तो। पहले कढ़ाई में उबाल लें, जब एक उबाल आ जाए तब मखाने इसके अंदर डालें। दो हरी इलायची कूट करके डालेंगे। इसको डालने से स्वाद बढ़ जाता है और खुशबू भी अच्छी आती है। दस मिनट धीमी आंच पे पकाने के बाद हम इसके अंदर चार चम्मच मिल्क पाउडर डालेंगे। ये वही चम्मच है जिसे आप डेली यूज़ करते हैं दाल चावल खाने में। मिल्क पाउडर इसलिए डाला है ताकि दूध में जल्दी से गाढ़ापन आ जाए। मिल्क पाउडर आप नहीं डालना चाहते हैं तो नहीं डालें। इसकी जगह पर आप एक लीटर दूध लें और उसको देर तक पकाएं। आपको इतना पकाना है इसको चलाते हुए कि उसका चौथाई हिस्सा कम हो जाए। इस प्रोसेस से बचने के लिए हमने मिल्क पाउडर डाला है ताकि दूध हमारा जल्दी गाढ़ा हो जाए। दो चम्मच नारियल का बुरादा डालेंगे। इसको डालना बिल्कुल ऑप्शनल है। नारियल का बुरादा डालने से खीर का स्वाद दुगना हो जाता है। लगातार चम्मच से चलाते रहेंगे। दूध में उबाल आ रहा है, आप देख सकते हैं। पहले से इसकी थिकनेस बढ़ी है, दूध में गाढ़ापन आ गया है। इसमें आधा कटोरी चीनी डालेंगे। चीनी डाल करके इसको मिला लेंगे। थोड़ी देर और हम इसको चलाएंगे। एक दो मिनट के बाद आप देखेंगे कि चीनी इसमें अच्छी तरह से घुल गई है। अब इस स्टेज पर ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स हम बचा लेंगे खीर को गार्निश करने के लिए।
इसको चलाएंगे। दूध पहले से गाढ़ा हो चुका है, इसका कलर भी देखिए चेंज हो गया है। पहले की अपेक्षा इस समय ये क्रीम कलर का दिख रहा है। इसका कलर बहुत ही प्यारा आया है, पर मैंने इसके अंदर केसर का धागा नहीं डाला है। आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, जो कि ऑप्शनल है। गैस की फ्लेम को बंद कर दें, पर हम अभी इसे सर्व नहीं करेंगे। थोड़ी देर इसको रख देते हैं ठंडा होने के लिए। थोड़ी देर बाद हम चेक करेंगे। कढ़ाई छू करके मैंने देखा है, देखिए इस समय ये ठंडा हो चुका है। खीर जब ठंडी हो जाएगी आप चेक करके देखना, ये पहले से काफ़ी थिक हो चुकी होगी। ये देखिए, हमें थिकनेस ऐसी ही चाहिए, ना ये ज़्यादा गाढ़ा है और ना ही ये ज़्यादा पतला टेक्सचर का है। अब आप इसे सर्व कर सकते हैं। इसको पकाने में आपको लगभग 18 से 20 मिनट का समय लग जाएगा। वीडियो आपको पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें।